जेफ बिजोज ने साल 2007 में और साल 2011 में कितना इंकम टाक्स दिया? $0 एलॉन मस्ट ने साल 2018 में कितना इंकम टाक्स दिया? $0 और इन अल्ट्रा वेल्डी की चगह अगर कोई आम नागरेख होता USA का तो आप जानते हो उसको कितना इंकम टाक्स देना पड़ता? 37% 2021 में आप सब का जानना बेहत ज़रूरी है दोस्तों एक बहुत ज़रूरी बात आप में से बहुत सारे लोगों के हमाई पास मेल्स और मेसेज़िस आते हैं कि अधर only one कम्यून के मेडिटेशन डेली बेसिस पे कैसे अटेंड कर सकते हैं तो आप मन्तली मेडिटेशन ये लिखकर इस नंबर पर वट्साप कर दीजे तो आपको एन्रोल कर दिया जाता है मेडिटेशन ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों मोड्स में अवेलेबल है बाकी सारी डिटेल्स आपको वट्साप पर दे दी जाती है और दोस्तो एक और बहुत इंपोर्टन बात कि अधर only one कम्यून की तरफ से डिप्रेशन और स्ट्रेस मैनेजमेंट काउंसलिंग के लिए टीम लाइस्टाइल के सब्सक्राइबर के लिए पर देशन दीचाँन होता है तो आप इसकिसी को भी थोड़ी से भी सिम्टम्स मैसूस ओ रहे हैं तो आप बेज जग वट्साप पर सारी डिटेल्स ले सकते हैं नमब आपकी सामने है अ Pandora Papers Biggest ever league जिसमें global leaders और India से Sachin Khendulkar Anil Ambani Vino Dadani Jackie Shroff किरन माजुम्दा शौ इन लोगों का नाम सामने आया और पूरे इंडिया में शौक वेफ्स फैल गई कि इतने ज्यादा में लोगों को ये सब टैक्स शोरी करने के ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई लेकिन एक सवाल जो बहुत ही कम लोगों के दिमाग में आया कि इस पूरे पैंडोरा पेपर्स लीक में ना तो ब्लैक का नाम है ना ही जेव विजोस, ना एलॉन मस्क, ना वारन बफे, ना ही मांग सकबब ये कुछ दुनिया के टॉप पांच सबसे गरीब लोगों के नामों के लिस्ट है क्या ये पांच लोग सच में टाक्स चोरी नहीं कर रहे है ये बात बहुत ही गहरी, गंभीर और कॉम्प्लिकेटेड है और इस टॉपिक को कोई छेड़ना भी पसंद नहीं करता दुनिया के अल्ट्रा वेल्दी लोगों के नाम इसलिए नहीं आया ये पूरे वर्ल के एकनॉमिक सिस्टम का सेटब ही ऐसा क्रेड किया जा चुका है ये उन्हें टाक्स देने के नीड ही नहीं पड़ती या फिर इतना कम टाक्स देना पड़ता है कि वो दे देते हैं लियाना हेंसली के शबदों में कहें तो टाक्स और फॉद लिटल पीपल यानि टाक्स छोटे लोगों के लिए होता है आप क्रोनोलोजी समझो जो मिडल क्लास और अपर मिडल क्लास है उनको सबसे ज्यादा टाक्स देना पड़ता है उनसे अमीर लोग टाक्स चोरी करते हैं और बड़ी-बड़ी टाक्स कंसल्टेंट्स को हायर करके अलग-अलग मेथर्स के जरीए अपना टाक्स बचा लेते हैं जैसे राउंट्रिपिंग, हवाला, शेल कंपनी जिसे हिंदी में डबबा कंपनी भी कहते हैं वो बनाकर अपना प्रॉफिट ऐसी शो कर देते हैं कि उनका इंडिया में तो कोई प्रॉफिट हुआ ही नहीं है तो इंडिया के टाक्स रूल्स नहीं लगेंगे प्रॉफिट तो फॉरन में जो उनकी कंपनी है उसका हुआ है तो अब तो foreign country के rules के साब से tax लगेगा अब foreign की वो country में अगर income पर taxation system exist ही नहीं करता तो उनको tax देना ही नहीं पड़ेगा Simple ऐसे at least 87 methods exist करते हैं हो सकता है और भी हो जिनसे tax या तो बहुत ही कम देना पड़ेगा या देना ही नहीं पड़ेगा लेकिन government को भी drama पता होता है इसलिए government भी अलग-अलग tricks बनाती रहती है जैसे की P.O.E.M. का concept जानी की place of effective management का concept इसमें ये rule है कि जिस भी देश से company का असली management हो रहा है तो उसी country में tax देना पड़ेगा तो इससे tax चोर पकड़े जाते हैं ऐसे बस चुहे बिल्ली चोर पुलिस का ये खेल चलता रहता है नई trick आती है tax story की फिर सरकार नया rule ले आती है लेकिन जो उनसे भी ज्यादा अमीर लोग है सबसे अमीर, ultra wealthy यानि 100 billion dollar group पाले लोग उनको tax देने की need ही नहीं पड़ रही है जून 2021 की Forbes की रिपोर्ट में ये बात सामने आई कि 25 richest Americans को true tax rate जो पड़ा था वो सिफ 3.4% on wealth growth 2014 से 2018 तक top 25 richest Americans की wealth 401 billion dollar increase हुई लेकिन उनने देना पड़ा सिफ 3.4% tax और average American को देना पड़ता है 14% tax अब आप ये बहुत ही हैरान कर देने वाला फैक्ट सुनो 2007 में जे विजोस जो उस वक भी मल्टी बिलिनर थे और आज सबसे ज़्यादा हमी लोगों में से एक है उन्होंने 2007 में 0 dollar tax परा कितना? 0 dollar और उन्होंने यही कारणामा 2011 में भी करके दिखाया 2018 में एलाउन मस्च जो आज कर कभी rank 1 तो कभी rank 2 सबसे अमी राद में बने रहते हैं उन्होंने भी 2018 में 0 dollar का federal income tax दिया कैसा लगा सुनकर Next बिलिनर इंवेस्चर काल ने भी यही कारणामा दो बार करके दिखाया और George Soros ने भी एक के बाद एक लगातार 3 साल तक कोई भी federal income tax नहीं दिया कौन है George Soros आप ऐसे समझेए कि यह black के बहुत ही करीबी है और दोनों साथ साथ काफी investment और planning बनाते रहते हैं अब compare करते हैं median American household से जो 70,000 dollar per year कमाता है उसको देना पड़ेगा 14% income tax ठीक लेकिन अगर आप अमेरिका के higher income bracket में आते हैं यानि की upper class में आते हैं या कहें आप एक साल में 6,28,300 dollar कमाते हैं आपको देना पड़ेगा 37% tax 37% tax तो बहुत बहुत ज्यादा होता है लेकिन wealth के equal distribution के लिए human race फिलाल यही एक solution निकाल के लाव कर reply कर पाए कि अमेरों से tax लेकर गरीबों में पैसा बाटो subsidy और free services के रूप में और जितना आपकी कमाई बढ़ती जाती है उतना ज्यादा आपको tax देना पड़ता है इसे technical terms में कहते है regressive taxation लेकिन अब दूसरी तरफ देखते है कि टॉप चार अमेरिका के अमी लोगों ने कितना कितना tax pay करा Warren Buffet सबकी गुरू निकले उन्होंने 2014 से 2018 के बीच सिर्फ 0.1% tax pay करा और Elon Musk ने 3.27% और Jeff Bezos ने तो सारे records ही तोट डाले 2014 से 2018 तक उन्होंने 0.98% tax दिया और in fact अगली बात सुनकर आप उन्होंने जादू कर भी कह सकते है 2011 में उन्होंने 0 tax भरा ये तो है उपर से उन्हें $4,000 का tax credit सरकार से वापस मिला क्योंकि उनका loss हो गया था किसी investment में ऐसे उन्होंने साबत करवाया सुनना आपने $4,000 उन्होंने सरकार से उल्टा ले लिए जबकि इस टाइम पर उनकी wealth 18 billion डॉलर की थी और अगर ये normal American होते और rules के इसाब से income tax pay करते होते तो इनको 37% income tax देना पड़ता अब ये ultra wealthy लोगों ने कुछ tricks और techniques create कर रखे होती है तो ये लोग अपने साब से income के tax rules create करवाने की ताकत रखते हैं आप ये comparison देखे अमेरिका के top 25 अमीर लोगों को normal rules के साब से income tax देना चाहिए था $143 billion ठीक लेकिन उन्होंने दिया कितना $100 billion जी नहीं $50 billion जी नहीं $10 billion जी नहीं $5 billion जी नहीं $1.9 billion दिया उन्होंने income tax और normally उन्होंने देना था $143 billion इंडिया में भी exact same concept चल रहा है अमीर को तो tax देना पड़ता है तो वो चोड़ी करता है tax और फिर कस जाता है और फिर लोगों की गालिया खाता है लेकिन जो अमीरों में भी सबसे अमीर होते है अल्ट्रा वेल्डी उनको tax देनी की need ही नहीं होती क्योंकि कुछ methods है जो आज हर अल्ट्रा वेल्डी इंसान जानता है अब ये कर के से पा रहा है ये सब वो methods है क्या आखिर वो आपको next वीडियो में पता चलेगा बस आप ये बात याद कर लो कि salary पर तो income tax देना ही होता है निकिन अगर आपकी कोई income ही ना हो कोई salary ही ना हो और सारी increasing wealth assets के रोप में हो इसके साथ साथ सब कुछ loan पर चले आपका business loans पर चले तो loan पर obviously आपको income tax नहीं देना होता है नेक्स वीडियो में आगे की सारे रास खोलते है क्योंकि इनका इड्रामा अब ज्यादा चलने नहीं वाला और ये बात दुनिया का हर एक billionaire जानता है अगर आप international शेड़ंत्र को पूरी तरह से खतम करने के लिए आई-मपेश नेटवर्क से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp कीजिए The Final Game इस नमबर पर क्योंकि अभी आप नहीं चुड़े तो फिर बहुत देर हो जाएगी क्योंकि डूबने के बाद तैरना नहीं सिखा जा सकता क्योंकि अभी आप हो जाएगी